Hello everyone, I am advocate Ashish Dawar, your legal Baba. Bank की ईएमआई यानी कि किश्तें आपने देनी है कि नहीं देनी, देनी है तो कहाँ देनी है, कब देनी है? आपके ऐसे बहुत से सवाल मेरे से पूछे गए हैं। इन सभी सवालों के जवाब आज मैं इस वीडियो में दूंगा। पर अगर आपने उससे पहले हमारा YouTube channel legal Baba subscribe नहीं किया तो तुरंत नीचे सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हमारी लीगल इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, ये बात ऑफिशियली डिक्लेयर्ड हो चुकी है कि आरबीआई ने बैंक की ईएमआई तीन महीने तक और एक्सटेंड कर दी गई है। यानी कि पहले एक मार्च से लेकर 31 मई तक ईएमआई आपको नहीं भरनी थी, अब 1 जून से लेकर 31 अगस्त 2020 तक वो ईएमआई आपने अभी भी नहीं भरनी। दोस्तों, अगर आप 31 अगस्त 2020 तक कोई भी ईएमआई यानी कि किश्तें नहीं भरते तो आपके अगेंस्ट कोई भी कंप्लेंट नहीं करी जाएगी, ना ही आपके सिबिल स्कोर पर कोई फर्क पड़ेगा। यहां तक कि अगर आप पहले भी कोई लोन नहीं चुका पा रहे थे तो आपको 31 अगस्त 2020 तक राहत दे दी गई है। दोस्तों, अगर तो आपका बिजनेस है तो बिजनेस की वर्किंग कैपिटल पे जो इंटरेस्ट है उसे भी डिफर यानी कि पोस्टपोन कर दिया गया है 31 अगस्त 2020 तक। दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो टोटल छह महीने का इंटरेस्ट इकट्ठा होगा वो आपने एक साथ नहीं भरना। आरबीआई की गाइडलाइंस के मुताबिक वो जो टोटल इंटरेस्ट बनेगा छह महीने का उसे भी एक टर्म लोन में कन्वर्ट कर दिया जाएगा और 31 मार्च 2021 तक आप वो टर्म लोन चुका सकते हैं। और जो ये MORATORIUM एक्सटेंड हुआ है छह महीने तक का, आपने अपने बैंक को या कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को जो कि आरबीआई की गाइडलाइंस के अंडर आता है उसे सूचना देनी है। या तो आपने ईमेल करना है या तो उनका प्रोसेस पूछना है कि आप ये MORATORIUM कैसे अप्लाई करें। दोस्तों, ये अपने आप बाय डिफॉल्ट नहीं लागू होगा, आपको इसको अप्लाई करना पड़ेगा और इसकी एप्लीकेशन आपने अपने बैंक में देनी होगी। और दोस्तों, अगर तो आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो आप नीचे बेल आइकन दबाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक का बटन दबाएं और इस वीडियो को जितना शेयर कर सकते हैं उतना शेयर करिए। दोस्तों, अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है, आपको कोई जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने Instagram का लिंक भेजा है, आप इन लिंक पे जाइए, मुझे मैसेज करिए, आपके सवालों के जवाब देने की मैं पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों, ऐसे अनेक कानून जानिए और मेरा YouTube channel legal Baba subscribe करते रहिए। Thank you.